नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है चार अक्टूबर, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। एक अक्टूबर को आयोजित हुई बिहार सिपाही बहाली परीक्षा रद्द। Nitish cabinet की बैठक में कुल चौदह एजेंडों पर लगी मुहर। जाति गणना पर हुई सर्वदलीय बैठक में लिया गया ये निर्णय। सुबह नौ से शाम चार बजे तक चलने वाले कोचिंग संस्थानों को लेकर patna हाईकोर्ट ने की सुनवाई। एम एस धोनी ने फिर बदला अपना हेयर स्टाइल। अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। भारतीय सेना में एक टेक्निकल ग्रेजुएट कोर्स के लिए निकाली भर्ती। भारतीय सेना ने एक तकनीकी स्नातक पाठ्यक्रम के लिए अविवाहित पुरुष इंजीनियरिंग स्नातकों की भर्ती के लिए एक अधिसूचना जारी की है। ऐसे में वे लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह भारतीय सेना की आधिकारिक website join Indian army dot N I C dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक निर्धारित की गई है। मालूम हो कि इस भर्ती अभियान के माध्यम से तीस रिक्तियों को भरा जाएगा। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार जो अपेक्षित इंजीनियरिंग डिग्री पाठ्यक्रम पास कर चुके हैं या इंजीनियरिंग डिग्री पाठ्यक्रम के अंतिम वर्ष में आवेदन कर सकते हैं। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए उम्मीदवार अधिसूचना देख सकते हैं। एक अक्टूबर को आयोजित हुई बिहार सिपाही बहाली परीक्षा रद्द। कई एग्जाम सेंटरों पर लापरवाही सामने आने के बाद एक अक्टूबर 2023 को आयोजित हुई बिहार पुलिस सिपाही बहाली परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। बता दें कि फिलहाल इस मामले की आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा जांच पड़ताल की जा रही है। वहीं इस मामले में कई अलग अलग जिलों में 60 से अधिक केस दर्ज किए गए हैं और साथ ही कई सेंटरों पर काफी संख्या में नकल करते हुए इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस एवं चिटपुर्जों के साथ कई अभ्यर्थियों को गिरफ्तार भी किया गया है। मालूम हो कि इसके अलावा यह भी फैसला लिया गया है कि सात और पंद्रह अक्टूबर को होने वाली परीक्षा भी अगले आदेश तक स्थगित कर दी गई है। इस संबंध में केंद्रीय चयन परिषद के द्वारा जारी किए गए अधिसूचना के अनुसार सभी पालियों के लिखित परीक्षाओं की नई तिथि एवं समय के संबंध में अलग से सूचना परिषद की website W W W dot C S B C dot B I H dot N I C dot in एवं समाचार पत्रों के माध्यम से दी जाएगी। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे Swati Sharma के बारे में। Swati Sharma का जन्म आज ही के दिन उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था। यह एक भारतीय गायिका है। वह आनंद एल राय द्वारा निर्देशित फिल्म तनु वेड्स मनु रिटर्न के लोकप्रिय गीत बन्नो तेरा स्वैगर के लिए जानी जाती हैं। वह संगीत निर्माण के लिए भी उल्लेखनीय है, जिसका उपयोग बॉलीवुड फिल्मों में किया गया है। दो हज़ार सत्रह में वह एफिल टावर में प्रस्तुति देने वाली पहली भारतीय गायिका बनी। उनके अधिकांश शुरुआती काम को अन्य संगीतकारों या अभिनेत्रियों द्वारा डब किया गया। लखनऊ में लाइव दर्शकों के सामने कई भक्ति भजन प्रस्तुत करने के बाद उन्हें भक्ति एल्बम बनाने के लिए काफी सकारात्मक प्रतिक्रिया मिली। Swati Sharma ने एल्बम रिकॉर्ड करना जारी रखा है और अधिक प्लेबैक कार्य किया है। उन्होंने दो हज़ार सोलह में कई संगीत पुरस्कार जीते हैं, जिसमें Zee Cine awards, Star Screen awards, Sony Guild awards, G I M पुरस्कार, मिर्ची संगीत पुरस्कार, big star entertainment award, lion gold awards और रेडियो मिर्ची डेस्क पुरस्कार शामिल है। वहीं 2017 में वह एफिल टावर पर परफॉर्म करने वाली पहली भारतीय गायिका बनी। Nitish cabinet की बैठक में कुल 14 एजेंडों पर लगी मुहर। बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish Kumar की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में कुल 14 एजेंडों पर मुहर लगाई गई है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट में दायर दो बटा दो हजार इक्कीस में पारित आदेश के आलोक में जिला उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग के लिए अनुबंध पर तीन निम्न वर्गीय लिपिक का पद सृजित किया गया है। बिहार उच्च न्यायालय नियमावली 2023 एवं बिहार असैनिक सेवा न्याय शाखा नियमावली 2023 की स्वीकृति दी गई है। Doctor Kalam science city Patna के निर्माण एवं विकास के लिए चयनित कंसल्टेंट के लिए स्वीकृत परामर्श शुल्क चार करोड़ पच्चीस लाख रुपए एवं पुनरीक्षित परामर्श शुल्क छह करोड़ तीन लाख दस हजार सात सौ इकसठ रुपए और बिहार अभियंत्रण विश्वविद्यालय patna के लिए भवन निर्माण एवं अन्य कार्य के लिए छियासठ करोड़ बिरानवे लाख ग्यारह हजार रुपए की प्रशासनिक स्वीकृति दी गई है। बिहार के इंजीनियरिंग कॉलेज एवं पॉलिटेक्निक संस्थानों के भवनों की मरम्मती एवं रखरखाव को लेकर संबंधित प्राचार्य को प्रशासनिक स्वीकृति की शक्ति दी गई है। राजकीय इंजीनियरिंग कॉलेज एवं पॉलिटेक्निक संस्थान प्रयोगशाला सहायक तकनीकी संवर्ग नियमावली और विज्ञान संवर्ग नियमावली 2023 की स्वीकृति दी गई है। बिहार में प्रमंडल स्तर पर गठित किए जाने वाले वाहन दुर्घटना दावा न्यायाधिकरण के लिए अध्यक्ष को सात पद, अपर जिला परिवहन पदाधिकारी के सात पद, उच्च वर्गीय लिपिक के सात पद, निम्न वर्गीय लिपिक के सात पद एवं आंसू लिपिक के सात पदों के सृजन की स्वीकृति दी गई है। इसके अलावा भी बीते दिन कैबिनेट की बैठक में कई एजेंडों पर मुहर लगाई गई। D.El.Ed संयुक्त प्रवेश परीक्षा का रिजल्ट इस दिन तक होगा जारी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिन्होंने D.El.Ed संयुक्त प्रवेश परीक्षा में भाग लिया है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर के द्वारा बीते दिन जानकारी देते हुए बताया गया कि D.El.Ed संयुक्त प्रवेश परीक्षा का रिजल्ट 12 अक्टूबर तक जारी कर दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि D.El.Ed रिजल्ट की तैयारी अंतिम चरण में है, ऐसे में अगले सप्ताह तक इसका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस परीक्षा में कुल दो लाख चौवालीस हजार सात सौ सतहत्तर परीक्षार्थी शामिल हुए थे। वहीं यह परीक्षा 5 जून से 15 जून तक आयोजित की गई थी। मालूम हो कि इस रिजल्ट के जारी होने के बाद पास होने वाले अभ्यर्थी राज्य के तमाम सरकारी और निजी D.El.Ed कॉलेज में दाखिला ले पाएंगे। जाति गणना पर हुई सर्वदलीय बैठक में लिया गया ये निर्णय। बीते दिन बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar की अध्यक्षता में जाति गणना को लेकर आयोजित की गई सर्वदलीय बैठक में गणना के आंकड़ों को लेकर चर्चा की गई। वहीं मीडिया से बातचीत करते हुए विरोधी दल के नेता विजय सिन्हा के द्वारा कहा गया कि बीजेपी की ओर से बैठक में जाति गणना के दौरान हुए आर्थिक और सामाजिक सर्वे को जारी करने की मांग की गई है और सरकार की ओर से कहा गया है कि शीतकालीन सत्र के दौरान इन आंकड़ों को जारी किया जाएगा। अभी इन सभी आंकड़ों को एकत्र किया जा रहा है। वहीं बैठक में शामिल पूर्व कांग्रेस नेता शकील अहमद के द्वारा कहा गया कि इन आंकड़ों से देश और समाज की उन्नति होगी, कांग्रेस इसका स्वागत करती है। वहीं इसके अलावा जीतन राम मांझी और मुकेश सहनी के द्वारा आंकड़ों पर संदेह जताया गया है, जिस पर सरकार की ओर से कहा गया है कि उनकी आपत्तियों पर विचार किया जाएगा।
पहली बार इन अड़तीस शहरों में बनेंगे 50 विद्युत शवदाह गृह और Mokshadham. बहुत जल्दी सूबे के अड़तीस शहरों में आत्मनिर्भर बिहार के साथ निश्चय दो के अंतर्गत 50 विद्युत शवदाह गृह के साथ ही Mokshadham का निर्माण किया जाने वाला है। मालूम हो कि वर्तमान में राज्य के कुछ शहरों में ही विद्युत शवदाह गृह की सुविधा है। ऐसे में 50 विद्युत शवदाह गृह के निर्माण को लेकर नगर विकास विभाग के द्वारा राशि तय कर ली गई और अब जल्द ही इस पर काम भी शुरू कर दिया जाएगा। बता दें कि निर्माण कार्य करीब दो सौ छब्बीस दशमलव सात दो करोड़ रुपए की लागत से पूरा किया जाना है। इसके लिए टेंडर इसी महीने जारी किया जा सकता है। मालूम हो कि इसका निर्माण जिन अड़तीस शहरों में किया जाना है उनमें sitamarhi, purnea, kishanganj, मनिहारी, बांका, khagaria, madhepura, अररिया, supaul, Darbhanga, भभुआ, अरवल, रिवीलगंज, jehanabad, katihar, सासाराम, saharsa, siwan, shiekhpura, बक्सर, lakhisarai और muzaffarpur समेत कई शहर शामिल है। बता दें कि इस योजना के तहत छियासी लकड़ी वाले शवदाह गृह भी बनाए जाएंगे। सुबह नौ से शाम चार बजे तक चलने वाले कोचिंग संस्थानों को लेकर patna हाईकोर्ट ने की सुनवाई। बीते दिन patna हाईकोर्ट के जस्टिस मोहित कुमार शाह की एकल पीठ के द्वारा राज्य में कोचिंग संस्थान सुबह नौ बजे से शाम चार बजे तक संचालित करने के मामले पर सुनवाई की गई। इस दौरान कोर्ट के द्वारा बिहार राज्य शिक्षा विभाग के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी द्वारा जारी आदेश पर फिलहाल रोक लगा दिया गया है। दरअसल के के पाठक की ओर से इकतीस जुलाई दो हज़ार तेईस को आदेश जारी किया गया था कि सुबह नौ बजे से शाम चार बजे तक कोचिंग संस्थानों का संचालन नहीं किया जाएगा, जिसके बाद इसको लेकर अदालत में एक याचिका दायर की गई थी और इस आदेश को रद्द करने का अनुरोध किया गया था। ऐसे में याचिकाकर्ता के अधिवक्ता के द्वारा कोर्ट को बताया गया कि कोचिंग रेगुलेशन एक्ट दो हज़ार दस के प्रावधान के अनुसार समय रेगुलेट करने का पावर सरकार को नहीं है। राज्य सरकार के इस आदेश की वजह से कोचिंग संस्थानों में पढ़ाने वालों के साथ साथ छात्रों को भी नुकसान हुआ है। दशहरा से छठ तक चलेंगी स्पेशल ट्रेनें। पूर्व मध्य रेलवे की ओर से त्योहारों में होने वाले यात्रियों की भीड़ को देखते हुए तैयारी शुरू कर दी गई है। बता दें कि दशहरा के बाद दिवाली व छठ पूजा तक बिहार की राजधानी patna से वैष्णो देवी, patna से नई दिल्ली व मुंबई वाया बनारस, लखनऊ के बीच स्पेशल ट्रेन चलाने की तैयारी की जा रही है। रेलवे के अधिकारियों के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार रेलवे बोर्ड की ओर से पंद्रह अक्टूबर से स्पेशल ट्रेनों की लिस्ट जारी करने की शुरुआत कर दी जाएगी, जो कि patna, बनारस, हाजीपुर, रांची, चेन्नई, सिकंदराबाद, दिल्ली, मुंबई आदि मार्गों के लिए चलेंगी। रेलवे अधिकारियों के द्वारा दानापुर मंडल सहित पुमेर के सभी पांचों मंडलों के प्रमुख स्टेशनों से खुलने वाली नियमित ट्रेनों की सीटों की स्थिति की रिपोर्ट मांगी गई है। सीएम नीतीश ने सरदार पटेल भवन में जीविका दीदी की रसोई का किया उद्घाटन। बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish Kumar के द्वारा सरदार पटेल भवन में जीविका दीदी की रसोई का फीता काटकर और शिलापट अनावरण कर उद्घाटन किया गया। इस दौरान सीएम नीतीश ने जीविका दीदियों से बातचीत भी की और वहां की व्यवस्थाओं के बारे में जानकारी ली। जीविका दीदियों की ओर से सीएम नीतीश को महिला सशक्तिकरण के लिए किए जा रहे कार्यों को लेकर धन्यवाद दिया और वहां की रसोई में बनी खीर भी खिलाई। इसके बाद सीएम नीतीश के द्वारा सरदार पटेल भवन में ही मुक्ति बिहार कार्य उद्योग द्वारा लगाई गई प्रदर्शनी का अवलोकन किया गया और उत्पाद प्रदर्शनियों के बारे में जानकारी भी ली गई। बता दें कि इस दौरान सीएम नीतीश के साथ मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव दीपक कुमार, प्रधान सचिव सह गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ, पुलिस महानिदेशक आर एस भट्टी, गृह विभाग के सचिव के सेंथिल कुमार समेत अन्य वरीय अधिकारी मौजूद रहे। बिहार सिपाही भर्ती पेपर लीक में आया नया अपडेट। एक अक्टूबर को आयोजित हुई बिहार सिपाही भर्ती परीक्षा का पेपर लीक होने से परीक्षा को रद्द कर दिया गया है और साथ ही सात और पंद्रह अक्टूबर को आयोजित होने वाली परीक्षा को भी अगले आदेश तक स्थगित कर दिया गया है। वहीं अब इस मामले पर ईओयू यानी कि आर्थिक अपराध इकाई के एडीजी नैयर हसनैन के द्वारा बीते दिन पुलिस मुख्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर नई जानकारी दी गई है। उन्होंने बताया कि सिपाही भर्ती परीक्षा का पेपर परीक्षा से डेढ़ से दो घंटे पहले लीक किए जाने का अंदेशा है। इसके वित्तीय लेन देन से जुड़े कुछ सबूत भी पुलिस को मिले हैं। मालूम हो कि परीक्षा के दौरान राज्य के कई विभिन्न जिलों से पुलिस के द्वारा सॉल्वर गैंग को पकड़ा गया था। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे इंद्रपुरी बांध के बारे में। इंद्रपुरी में इंद्रपुरी बैराज 1407 मीटर लंबा है और यह दुनिया का चौथा सबसे लंबा बैराज है। इसका निर्माण दो हज़ार दो सौ तिरपन मीटर लंबे फरक्का बैराज का निर्माण करने वाली कंपनी एचसीसी ने किया था, जो दुनिया में सबसे लंबा है। इंद्रपुरी बैराज का निर्माण 1960 के दशक में शुरू किया गया था और इसे उन्नीस सौ अड़सठ में चालू किया गया था। अठारह सौ तिहत्तर से अठारह सौ चौहत्तर में देश की सबसे पुरानी सिंचाई प्रणालियों में से एक डेहरी में सोन के पार एक एनीकट के साथ विकसित किया गया था। सोन से नदी के दोनों किनारों पर नहर प्रणाली से पानी और बड़े क्षेत्रों की सिंचाई की जाती है। एनीकट के आठ किलोमीटर ऊपरी बैराज का निर्माण किया गया था। दो संपर्क नहरों ने नए जलाशय को पुरानी सिंचाई व्यवस्था से जोड़ा और इसे विस्तार भी दिया। इसमें दो सौ नौ मील की मुख्य नहर है, एक सौ उनचास शाखा नहरें हैं और एक हजार दो सौ पैंतीस वितरितियां हैं। उन्होंने भूमि के एक बड़े क्षेत्र को एक बड़े उत्पादक क्षेत्र में बदल दिया है। झारखंड के गढ़वा जिले के कदवन और बिहार के rohtas जिले के मटिवान के बीच सपूत के पार बांध निर्माण का प्रस्ताव है। इंद्रपुरी बांध को प्रकृति की गोद से निकलते हुए सोन नदी की लहरों के साथ खिलखिलाते देखना काफी मनमोहक दृश्य होता है। यह बांध अत्यंत सुंदर होने के साथ साथ अपनी नैसर्गिक आकर्षण की वजह से अति शांत एवं सुखदायी है। Bihar STET 2023 परीक्षा में इतने अभ्यर्थी हुए पास। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिन्होंने 4 से 15 सितंबर तक आयोजित एसटीईटी 2023 परीक्षा में भाग लिया था तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बीते दिन बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर के द्वारा एसटीईटी 2023 परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। ऐसे में जो भी अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल हुए थे वो अपना रिजल्ट बिहार बोर्ड की आधिकारिक website B S E B S T E T dot com पर जाकर अपने रोल नंबर और जन्मतिथि की मदद से देख सकते हैं। मालूम हो कि इस परीक्षा में पेपर एक के लिए दो लाख इकहत्तर हजार आठ सौ बहत्तर और पेपर दो के लिए एक लाख छप्पन हजार पाँच सौ पंद्रह यानी कि कुल चार लाख अट्ठाईस हजार तीन सौ सत्तासी अभ्यर्थियों के द्वारा ऑनलाइन आवेदन किया गया था, जिसके बाद इस परीक्षा में कुल तीन लाख छिहत्तर हजार आठ सौ सतहत्तर अभ्यर्थी शामिल हुए थे, जिसमें से कुल तीन लाख सात सौ छब्बीस अभ्यर्थी पास हुए हैं, यानी कि कुल संतान।
भोजपुरी में गाने और डांस का टैलेंट दिखा बने सुपरस्टार। यदि आप में गाने और डांस करने का टैलेंट है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि सारेगामा इंडिया के executive vice president Kumar Ajit के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार सारेगामा भोजपुरी कलाकारों को अवसर देने के लिए हम भोजपुरी सुपरस्टार कॉन्टेस्ट शुरू कर रहा है, जिसमें भाग लेने के लिए इच्छुक लोगों को व्हाट्सएप नंबर आठ छह पाँच सात शून्य शून्य आठ आठ छह छह पर 45 सेकंड या उससे ज्यादा का अपना हुनर का प्रदर्शन करते हुए एक वीडियो बनाकर 30 नवंबर तक भेजना होगा, जिसके बाद 1 दिसंबर से 31 दिसंबर तक उनकी स्क्रूटनी की जाएगी और टॉप 100 का सिलेक्शन किया जाएगा और उन्हें सारेगामा हम भोजपुरी द्वारा प्रशिक्षित किया जाएगा। इसके बाद टॉप 50, टॉप 20 और टॉप 10 के सिलेक्शन किए जाएंगे और अंत में टॉप 5 प्रतिभागियों का चयन किया जाएगा, जिसके बाद उन्हें अपने लेवल से सुपरस्टार के रूप में लॉन्च किया जाएगा। बता दें कि इसमें भाग लेने के लिए किसी प्रकार की कोई पात्रता निर्धारित नहीं की गई है, यानी कि इस प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए ये मायने नहीं रखता है कि आप कहां से हैं और आपकी क्या उम्र है। प्रदेश के उत्तर पश्चिम, दक्षिण पश्चिम के जिलों में बारिश की संभावना। प्रदेश में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार प्रदेश के ज्यादातर जिलों में बारिश की संभावना जताई गई है। इस दौरान प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में बारिश होने की संभावना है। साथ ही आसमान में बादल छाए रहने की भी बात कही जा रही है। साथ ही यह भी कहा जा रहा है कि प्रदेश के कई इलाकों में तापमान में बढ़ोतरी हो सकती है। चार अक्टूबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के उत्तर मध्य, उत्तर पूर्व, दक्षिण मध्य और दक्षिण पूर्व के जिलों में एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना है। इस दौरान madhubani, supaul, अररिया, kishanganj, purnea, पश्चिम चंपारण और katihar जिलों के एक या दो स्थानों में भारी बारिश की संभावना है। वहीं पाँच अक्टूबर को लेकर जारी अपडेट के अनुसार प्रदेश के उत्तर मध्य, उत्तर पूर्व, दक्षिण मध्य और दक्षिण पूर्व भागों के जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना जताई गई है। प्रदेश के supaul, purnea और katihar जिलों के एक या दो स्थानों में भारी बारिश की संभावना है। इन इलाकों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। मैट्रिक वार्षिक परीक्षा का मूल प्रमाण पत्र भेजा गया जिलों को। बिहार बोर्ड के द्वारा मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2023 का मूल प्रमाण पत्र, मूल पंजीयन कार्ड और पंजीयन सारणीयन पंजी यानी कि टेबुलेशन रजिस्टर को सभी जिला शिक्षा कार्यालय में भेज दिया गया है। ऐसे में अब संबंधित स्कूल के प्राचार्य जिला शिक्षा कार्यालय से मूल प्रमाण पत्र आदि ले जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि संबंधित स्कूल के प्राचार्य मूल प्रमाण पत्र डीईओ कार्यालय से भी ले सकते हैं। इस बारे में बोर्ड की ओर से कहा गया है कि अगर प्रमाण पत्र में किसी तरह की त्रुटि पाई जाती है तो उसमें सुधार करवाने के लिए प्रमाण पत्र को वापस बोर्ड को करना होगा, ताकि बोर्ड की ओर से उसमें सुधार किया जा सके। इस कार्य को करने के लिए बोर्ड की ओर से सात अक्टूबर तक का समय दिया गया है। जदयू नेता अनंत कुमार सत्यार्थी का निधन, सीएम नीतीश ने व्यक्त किया शोक। बीते दिन की सुबह हवेली खड़गपुर और munger से 2005 से 2010 तक दो बार जेडीयू से विधायक रहे अनंत कुमार सत्यार्थी का गुड़गांव के एक निजी अस्पताल में इलाज के दौरान निधन हो गया। बता दें कि वे पिछले काफी दिनों से बीमार चल रहे थे।
मालूम हो कि बीते 22 सितंबर को उन्हें अपने patna आवास पर ब्रेन हेमरेज हो गया था, जिसके बाद आनन फानन में उन्हें patna के पारस अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, लेकिन गंभीर स्थिति को देखते हुए उन्हें दिल्ली रेफर कर दिया गया था, जहां उनकी बीते दिन सुबह मौत हो गई। उनके निधन पर बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar के द्वारा शोक व्यक्त करते हुए एक्स पर लिखा गया है कि munger के पूर्व विधायक अनंत कुमार सत्यार्थी जी का निधन दुखद। उनके निधन से राजनीतिक एवं सामाजिक क्षेत्र में अपूरणीय क्षति हुई है। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे। उत्तर भारत में बीते दिन महसूस किए गए भूकंप के झटके। बीते दिन दिल्ली एनसीआर समेत उत्तर भारत में भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। मालूम हो कि बीते दिन चार बार भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। बता दें कि भूकंप की तीव्रता इतनी तेज थी कि इसके झटके दिल्ली और उत्तराखंड में भी महसूस किए गए। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार भूकंप का पहला झटका मंगलवार की सुबह ग्यारह बजकर छह मिनट पर लगा था, जिसका रिक्टर स्केल पर तीव्रता दो दशमलव सात मापा गया। इस भूकंप का केंद्र हरियाणा का सोनीपत था। वहीं दूसरा भूकंप का झटका एक बजकर अठारह मिनट पर आया, जिसकी तीव्रता तीन दशमलव शून्य मापी गई। इस भूकंप का केंद्र पूर्वोत्तर भारत के असम का कार्बी आंगलोंग था। वहीं तीसरा भूकंप दो बजकर पच्चीस मिनट पर आया, जिसकी तीव्रता चार दशमलव छह थी और चौथा भूकंप का झटका दो बजकर इक्यावन मिनट पर आया, जिसकी तीव्रता छह दशमलव दो रही। नेपाल में भूकंप के कारण घरों के दीवारें गिरने की भी कई तस्वीरें सामने आई है। आज केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री एसपी सिंह बघेल करेंगे Darbhanga AIIMS के जमीन का मुआयना। एक तरफ जहां Darbhanga AIIMS के निर्माण को लेकर प्रस्तावित जमीन केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच विवाद का कारण बना हुआ है, तो वहीं दूसरी ओर अब केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया के द्वारा आश्वासन दिया गया है कि बहुत जल्द ही एम्स के निर्माण की बाधाएं दूर होंगी। बता दें कि इसी कड़ी में आज यानी कि 4 अक्टूबर को केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री एसपी सिंह बघेल दरभंगा दौरे पर आ रहे हैं, जहां वे Darbhanga AIIMS के निर्माण के लिए राज्य सरकार द्वारा प्रस्तावित किए गए जमीन का मुआयना करेंगे। इस दौरान उनके साथ बिहार बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी भी मौजूद रहने वाले हैं। इसके साथ ही मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री एसपी सिंह बघेल बिहार सरकार के खिलाफ हो रहे ठाकुर के अनशन को भी खत्म करवा सकते हैं। लैंड फॉर जॉब मामले में आज होगी लालू परिवार की पेशी। आज यानी कि 4 अक्टूबर को लैंड फॉर जॉब केस मामले में लालू परिवार की सीबीआई की स्पेशल कोर्ट में पेशी होने वाली है, जहां कोर्ट के द्वारा लालू परिवार को पक्ष सुनने के बाद आरोप गठित किया जाएगा। मालूम हो कि पहले इस मामले में राजद सुप्रीमो लालू यादव, बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी और मीसा भारती समेत कुल 16 लोगों को आरोपी बनाया गया था, लेकिन फिर सीबीआई की तरफ से जुलाई में इस केस में नया चार्जशीट जारी करते हुए बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को भी आरोपी बना दिया गया। बता दें कि सीबीआई के द्वारा पहली बार बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को आरोपी बनाया गया है। इस मामले में सीबीआई के द्वारा लालू यादव और उनके परिवार के खिलाफ मई 2022 में भ्रष्टाचार का केस दर्ज किया गया था।
आरसीपी सिंह ने नीतीश कुमार की सरकार को लेकर कहा ये। बीते दिन पूर्व केंद्रीय मंत्री व बीजेपी नेता आरसीपी सिंह nalanda में रहुई में बीजेपी मंडल महामंत्री सोनल सिंह से मिलने के लिए उनके आवास पर पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि सोनल सिंह जो रहुई के मंडल महामंत्री हैं, उन्हें अपराधियों ने सोमवार को दीन दहाड़े गोली मारी थी। भगवान की कृपा से वो बाल बाल बच गए। आज उनसे मिला, उनका हाल चाल जाना। सोनल जी जल्द से जल्द पूरी तरह से स्वस्थ हो, यह प्रार्थना ईश्वर से की है। उन्होंने कहा कि 2005 से 2010 तक में बिहार में जो सरकार थी उसमें हम प्रधान सचिव थे। उस वक्त किसी गुंडे मवाली की हिम्मत नहीं होती थी कि वो राइफल और बंदूक निकाले। ऐसा करने के लिए कोई अपराधी सोचता तक नहीं था। लेकिन आज स्थिति ऐसी हो गई है कि दिन दहाड़े अपराधी गोली मार रहे हैं। इसे देखकर ऐसा लगता है कि बिहार में कानून व्यवस्था ध्वस्त हो गई है। उन्होंने कहा कि अब नीतीश कुमार को बिहार से कोई लेना देना नहीं है। एमएस धोनी ने फिर बदला अपना हेयर स्टाइल। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान, दिग्गज विकेटकीपर और कैप्टन कूल के नाम से जाने जाने वाले महेंद्र सिंह धोनी का सेलिब्रिटी स्टाइलिस्ट आलिम हकीम द्वारा एक फोटो शेयर किया गया है, जिसमें वे अपने नए हेयर स्टाइल में दिख रहे हैं। बता दें कि महेंद्र सिंह धोनी का ये फोटो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। बता दें कि सेलिब्रिटी स्टाइलिस्ट आलिम हकीम द्वारा फोटो शेयर कर कैप्शन में लिखा गया है कि किसी भी रचनात्मक व्यक्ति के लिए महेंद्र सिंह धोनी के साथ जुड़ना एक अद्भुत अवसर है और मैं हमेशा आभारी हूँ कि मुझे उनके बालों को स्टाइल करके अपनी कला दिखाने का सम्मान मिला। लेकिन पिछले आईपीएल से पहले जब हर कोई अपने बालों को शार्प और छोटा कर रहा था, उस समय माही भाई ने मुझे अपनी एक छवि दिखाई जो लंबे बालों के साथ उनकी एक फैनमेड छवि थी और मैं बस उस छवि से मोहित हो गया और उनसे बड़े करने का अनुरोध किया। उसके बाल लंबे हैं। हम दोनों ने एक दूसरे से वादा किया कि उसके बालों को नहीं छुएंगे और उन्हें बढ़ाते रहेंगे और फिर हम उन्हें काटेंगे और स्टाइल करेंगे। मैं माही भाई के लंबे बालों को बहुत बड़ा प्रशंसक रहा हूं। हमने बालों के लिए एक बिल्कुल नया बनावट और रंग बनाने का फैसला किया। मुझे माही भाई के लिए यह सहज हेयर स्टाइल बनाने में बहुत मजा आया, इसलिए यहाँ मैं कुछ तस्वीरें साझा कर रहा हूँ जो मैंने एक विज्ञापन फिल्म के लिए शॉट देने जाने से पहले क्लिक की थी। उनके साथ काम करना हमेशा खुशी की बात है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भारत ने उन्नीस सौ चौहत्तर में दक्षिण अफ्रीका की सरकार की रंगभेदी नीति का प्रतिरोध करने के लिए वहां जाकर डेविस कप में भाग लेने से इनकार कर दिया। भारत के विदेश मंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने उन्नीस सौ सतहत्तर में संयुक्त राष्ट्र महासभा की बैठक को हिंदी में संबोधित किया। हिंदी में दिया गया यह पहला संबोधन था। नोबेल पुरस्कार समिति ने 2011 को भौतिकी के क्षेत्र में अमूल्य योगदान के लिए अमेरिका के सॉल पर्लमटर और एडम रिस तथा अमेरिकी मूल के ऑस्ट्रेलियाई नागरिक ब्रायन रिस्ट को वर्ष 2011 का नोबेल पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की गई। अफगानिस्तान के राष्ट्रपति हामिद करजई की भारत यात्रा के दौरान भारतीय प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के साथ हुई बैठक में सामरिक मामले, खनिज संपदा की साझेदारी और तेल और गैस की खोज पर साझेदारी संबंधी तीन समझौतों पर 2011 को हस्ताक्षर किए गए। अलग तेलंगाना राज्य के लिए 2011 को आंध्र प्रदेश में बाईसवें दिन भी हड़ताल जारी रही।
भारतीय राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल की यात्रा के दौरान भारत और स्विट्जरलैंड ने 2011 को वित्तीय क्षेत्र में सहयोग के लिए द्विपक्षीय समझौता किया गया, जिससे आयकर विभाग के बीच सहयोग बढ़ने और स्विस बैंकों में भारतीयों के खातों का पता लगाने में मदद मिलेगी। भारतीय प्रशासनिक सेवा में भारत की दूसरी महिला अधिकारी तथा मध्य प्रदेश की भूतपूर्व राज्यपाल सरला ग्रेवाल का जन्म उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ। बीसवीं शताब्दी के हिंदी के प्रमुख साहित्यकार रामचंद्र शुक्ल का जन्म अठारह सौ चौरासी में हुआ। प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी एवं लेखक श्यामजी कृष्ण वर्मा का जन्म अठारह सौ सत्तावन में हुआ। हिंदी और बांग्ला पार्श्व गायिका संध्या मुखोपाध्याय का जन्म उन्नीस सौ इकतीस में हुआ। भारतीय फिल्म निर्देशक एवं निर्माता इदिदा नागेश्वर राव का निधन दो हज़ार पंद्रह में हुआ। भारतीय सेना का एक सैनिक बाबा हरभजन सिंह का निधन उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ। आज के दिन को विश्व पशु कल्याण दिवस और राष्ट्रीय अखंडता दिवस के रूप में मनाया जाता है। वायरल में आज हम बात करेंगे मोबाइल टावर लगाने के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे मोबाइल टावर लगाने के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक company telecom regulatory authority of India mobile tower लगाने के लिए पंजीकरण शुल्क के रूप में तीन हजार आठ सौ रुपए मांग रही है और पैंतालीस हजार रुपए का मासिक किराया और चालीस लाख रुपए का अग्रिम भुगतान देने का दावा कर रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह पत्र फर्जी है। Telecom regulatory authority of India कभी भी ऐसा कोई पत्र जारी नहीं करता है। व्हाट्सएप पर जल्द मिलेगा सर्च और अपडेट टैब के ऑप्शन। व्हाट्सएप ने हाल ही में कई नए फीचर रोल आउट किए हैं, जिससे एंड्रॉयड यूजर्स के व्हाट्सएप का नया एक्सपीरियंस मिल रहा है। अब डब्ल्यू ए बीटा इन्फो की नई रिपोर्ट सामने आई है, जिसमें इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप नया सर्च फीचर टेस्ट कर रहा है। डब्ल्यू ए बीटा इन्फो की रिपोर्ट के अनुसार व्हाट्सएप अपडेट टैब के लिए सर्च ऑप्शन की टेस्टिंग कर रहा है, ताकि यूजर्स उन जरूरी स्टेटस को आसानी से सर्च कर सके। व्हाट्सएप का नया सर्च टैब एंड्रॉयड वर्जन दो दशमलव दो तीन दशमलव दो शून्य दशमलव एक छह बीटा वर्जन पर रोल आउट हो गया है और अपडेट गूगल प्ले स्टोर के जरिए इंस्टॉल करने के लिए उपलब्ध है। डब्ल्यू ए बीटा इन्फो की पोस्ट के अनुसार व्हाट्सएप में अपडेट टैब ऐप के बारे में दिया जाएगा, जिसके अंदर सर्च बटन दिया जाएगा और यूजर्स इसकी मदद से स्टेटस अपडेट फॉलो किए गए चैनल और वेरीफाई चैनलों का सर्च कर सकेंगे। व्हाट्सएप का नया फीचर काफी बेहतर है। कंपनी ने इस फीचर को यूजर्स के हिसाब से डिजाइन किया है और इसको यूज करना काफी आसान है। आपको बता दें कि व्हाट्सएप के अपडेट टैब फीचर के लिए यूजर्स मैसेज, फोटो, वीडियो और लिंक आसानी से सर्च कर सकेंगे। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस देश ने सैफ पुरुष अंडर उन्नीस चैंपियनशिप जीती है? Option A Bharat, option B Nepal, option C Britain, option D Australia. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए भारत। अगला सवाल, हाल ही में नई दिल्ली में आकांक्षी ब्लॉकों के लिए संकल्प सप्ताह कार्यक्रम किसने शुरू किया है? Option A CM Arvind Kejriwal, option B PM Modi, option C Raghav Chadha, option D Nirmala Sitharaman.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पीएम मोदी। अगला सवाल, बिहार का नाम किस ऐतिहासिक पुस्तक में है? Option A Arthashastra, option B Navaqat e Nasiri, option C Kirtikala, option D Navaqat e Nasiri और कीर्तिकला। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी नावकत ए नासरी। अगला सवाल, जिस वृक्ष के नीचे विदुर ने ज्ञान प्राप्त किया उसे बोधि वृक्ष को किसने कटवाया था? Option A Bakhtiyar Khilji, option B Mahmud Ghaznavi, option C Gaur का राजा शशांक, ऑप्शन डी हूणों का राजा मिहिरकुल। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी गौड़ का राजा शशांक। अगला सवाल, बिहार में नुहानी वंश का उदय किसके काल में हुआ? Option A Bahlol Lodi, option B Ibrahim Lodi, option C Sikandar Lodi, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सिकंदर लोदी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है खुशी शर्मा, निर्मला कुमारी यादव, उमा देवी, उमेश ऋषिदेव, कुश कुमार यादव, दीपक कुमार, कपिल देव शाह, गोनर शर्मा, नुन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद फहीम, मोहम्मद अफजल मंसूरी, दीपीप कुमार, राजीव कुमार, राजकिशोर महतो, सुनील कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार बिहार का सबसे साफ सुथरा जिला कौन सा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।